जी हाँ नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS news के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार ravindra jadeja ने सीएसके की लगातार तीसरी हार पर क्या बोला है और साथ ही में उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी के बारे में भी काफी कुछ बोला है, जिसके चलते उन्होंने करोड़ों भारतीयों का भी दिल जीता है। तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा Jadeja के इस बयान को जानने के लिए। और वहीं यहाँ पर हम आपको cricket जगत से जुड़ी जो काफी कुछ बड़ी बड़ी खबरें निकल कर आ रही है उनके बारे में भी बताएंगे। जैसे कि जो दूसरी बड़ी खबर के बारे में हम जानेंगे वो ये होगी कि आईपीएल 2020 में थर्ड एम्पायर का विवादित फैसला, फाफ डु प्लेसिस को गलत रनआउट दिया। तो इस बड़ी खबर के बारे में भी जानेंगे। और वहीं जो तीसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी कि हैदराबाद से चेन्नई ही नहीं धोनी भी हार गए, अब आ गया आईपीएल छोड़ने का वक्त। आखिरकार ये किसने कहा है तो इसके बारे में भी जानेंगे। तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा इन तीनों ही बड़ी बड़ी अपडेटों को जानने के लिए इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों, अगर आप भी ravindra jadeja और महेंद्र सिंह धोनी के फैन हो तो अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और साथ में हमारे चैनल RS news को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर दबाना, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम जानकारी और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि Indian Premier League में Chennai Super Kings का खराब प्रदर्शन अभी भी जारी है, जहां पर Chennai Super Kings शुक्रवार को SunrisersHyderabad से 7 रनों से हार गई है। दरअसल ये इस टूर्नामेंट में Chennai Super Kings की लगातार तीसरी हार है और इस सीजन में Chennai Super Kings की टीम रंग में नजर नहीं आ रही है। और सबसे बड़ी बात यह कि ms dhoni के अंदर की वो आग दिखाई नहीं दे रही है जिससे हर विरोधी कांपता था। तो वही SunrisersHyderabad के खिलाफ मुकाबले में महेंद्र सिंह धोनी ने नाबाद 47 रनों की पारी खेली और उनकी इस पारी के दौरान हम सभी को इतनी बड़ी-बड़ी चीजें देखने के लिए मिली, जिसके बाद ऐसा लगा कि दिग्गज क्रिकेटर के लिए अब आईपीएल में खेलना काफी ज्यादा मुश्किल है। तो वहीं दोस्तों, हम आपको बताएं कि आईपीएल 2020 के 14वें मुकाबले में SunrisersHyderabad की टीम ने निर्धारित 20 ओवर में 164 रन बनाए थे अपने 5 विकेट खोकर। तो वहीं जवाब में उतरी सीएसके की टीम ने शुरुआत में तो कुछ ज्यादा खास प्रदर्शन नहीं किया और सीएसके की तरफ से यहाँ पर ravindra jadeja ने काफी शानदार पारी खेली। उन्होंने 35 गेंदों में 50 रन बनाए और उनका साथ दे रहे महेंद्र सिंह धोनी ने 36 गेंदों में 47 रनों की पारी खेली। लेकिन दोस्तों, इन दोनों की पारी सीएसके के कुछ भी काम नहीं आ सकी। तो वहीं हम आपको बताएं कि मैच के दौरान 19वें ओवर में महेंद्र सिंह धोनी की तबीयत भी काफी ज्यादा बिगड़ती हुई दिखाई दी। जैसा कि आप सभी यहाँ पर तस्वीरों में देख सकते हो, उन्होंने 19वें ओवर की 4 गेंदों का सामना करते से ही ब्रेक लिया और फिर हेलमेट, पैड, बल्ला सब कुछ वो छोड़कर मैदान पर ही लेट गए। तो उसके बाद जब फिजियो आए तो उन्होंने उन्हें पानी पिलाकर और गोली देकर सही किया। तो ऐसे में दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी की हालत इस मैच के दौरान काफी खराब दिखाई दी। तो इसी के ऊपर ravindra jadeja सामने निकल कर आए हैं। दोस्तों, मैच खत्म होने के बाद ravindra jadeja ने काफी बड़ा बयान दिया है। तो आइए चलिए जानते हैं कि आखिरकार ravindra jadeja ने क्या बोला। तो दोस्तों, ravindra jadeja ने कहा कि Chennai Super Kings को आखिरी नंबर पर देखना मेरे लिए काफी दुखद है। अच्छा नहीं लग रहा है कि Chennai Super Kings की टीम अंक तालिका में सबसे आखिरी नंबर पर है, लेकिन आईपीएल की यह खूबसूरती है कि कोई भी टीम अंक तालिका में सबसे नीचे हो और फिर वो ऊपर भी जा सकती है। तो वहीं Jadeja ने आगे बात करते हुए बोला कि मुझे ऐसा लग रहा था कि यूएई की पिचों पर स्पिनर्स को मदद मिलेगी और गेंद घूमेगी, लेकिन यहाँ तो कुछ अलग ही हो रहा है। हालांकि मुझे उम्मीद है कि जैसे जैसे टूर्नामेंट आगे बढ़ेंगे तो स्पिनर्स को पिच से जरूर मदद मिलेगी, गेंद थोड़ी टर्न जरूर होगी। तो वहीं सीएसके की हार के ऊपर ravindra jadeja ने बोला, हम भले ही आज का मुकाबला हार गए हैं, लेकिन यहाँ पर सनराइजर्स की टीम ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया। तो वहीं बात करें माही की, तो माही भाई ने भी अपनी पूरी जी जान लगाई इस मुकाबले को जितवाने के लिए। हम सभी जानते हैं कि मैदान पर कितनी गर्मी है और इस गर्मी में खेलना महेंद्र सिंह धोनी ही क्या हम सभी के लिए काफी मुश्किल है, लेकिन हम लगातार कोशिश कर रहे हैं कि हम अपने स्टेमिना को दोबारा से बूस्टअप करने की कोशिश करें और बेहतरीन से बेहतरीन प्रदर्शन करें। हालांकि माही भाई की हालत मैदान पर कुछ ज्यादा ठीक दिखाई नहीं दी, क्योंकि यहाँ पर भयंकर गर्मी के चलते डिहाइड्रेशन काफी ज्यादा होता है, जिसके चलते हमेशा हमारा गला सूखता रहता है। बाकी मैं नहीं मानता कि माही भाई को अभी आईपीएल छोड़ने की बिल्कुल जरूरत है, वो अभी एकदम फिट है और हमारी सीएसके की टीम की कप्तानी के लिए भी बिल्कुल सही है। और बाकी हम अपनी कोशिश जारी रखेंगे और एक पुरानी वाली सीएसके की टीम को वापस निखार कर लेकर आएंगे। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर ravindra jadeja ने महेंद्र सिंह धोनी के बारे में काफी अच्छी बात बोली है। उन्होंने उनकी हालत खराब के ऊपर कुछ भी ऐसी टिप्पणी नहीं की और साफ सीधा उनको ही सीएसके का सबसे बेहतरीन कप्तान बनाया है। तो ऐसे में दोस्तों ravindra jadeja के इस बयान को जानने के बाद आप महेंद्र सिंह धोनी के शानदार प्रदर्शन और ravindra jadeja के प्रदर्शन को 10 में से कितने अंक देना चाहोगे? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है कि थर्ड एम्पायर का विवादित फैसला, फाफ डु प्लेसिस को गलत रन आउट दिया। जी हाँ दोस्तों, Indian Premier League 2020 में एक बार फिर से खराब एम्पायरिंग का मामला देखने के लिए मिला है। दरअसल तेरहवें सीजन के चौदहवें ओवर में Chennai Super Kings के बल्लेबाज फाफ डु प्लेसिस 22 रन बनाकर आउट हुए। तो वहीं प्रियम गर्ग के थ्रो पर फाफ डु प्लेसिस को रन आउट दिया गया, लेकिन उन्हें रन आउट देने पर विवाद अब खड़ा हो गया है। दरअसल कई क्रिकेट एक्सपर्ट्स का मानना है कि फाफ डु प्लेसिस रन आउट थे और वो थर्ड एम्पायर के गलत फैसले का शिकार हुए। दरअसल फाफ डु प्लेसिस चेन्नई की पारी के छठे ओवर में रन आउट हुए, जब केदार जाधव ने उन्हें एक रन के लिए बुलाया, लेकिन प्रियम गर्ग ने तेजी से गेंद फेंकते हुए विकेट पर थ्रो फेंका। तो वहीं इसी दौरान विकेट कीपर जॉनी बेयरस्टो ने गेंद को पकड़कर विकेट पर लगाया, लेकिन गेंद उनके हाथों से छूट गई थी। तो तब ऐसा लगा कि गेंद से बेल्स गिरी है, लेकिन जब रिप्ले में देखा गया तो साफ तौर पर दिख रहा था गेंद विकेट पर जरूर लगी, लेकिन बेयरस्टो के दस्ताने से गिरी। हालांकि इसके बावजूद थर्ड एम्पायर ने डुप्लेसिस को रन आउट करार दिया। तो वहीं एम्पायर के इस फैसले के बाद सोशल मीडिया पर जैसे ही खलबली मच गई तो कई क्रिकेट एक्सपर्ट्स ने इस पर फैसले का शक जताया। बाकी आप यहाँ पर सबके ट्वीट भी देख सकते हो, क्या क्या लोगों ने कहा है। उनकी यही मांग है कि फिर से हम सभी को एम्पायरिंग में कमी देखने के लिए मिली है। बाकी आप यहाँ पर ये सब भी देख सकते हो। तो ऐसे में दोस्तों आपकी क्या राय है एम्पायरिंग के बारे में? क्या एम्पायरिंग को लेकर बीसीसीआई को कुछ नियमों में बदलाव करना चाहिए अपने या फिर नहीं? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि Indian Premier League के तेरहवें सीजन का चौदहवां मैच सनराइजर्स हैदराबाद और Chennai Super Kings के बीच दुबई में खेला गया, जहां पर इस मैच को सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने जीत लिया है। जहां दोस्तों हैदराबाद ने चेन्नई को रोमांचक मुकाबले में सात रनों से हरा दिया और चेन्नई की आईपीएल 2020 में ये तीसरी हार है। तो वहीं चेन्नई की टीम इस समय अंक तालिका में सबसे नीचे स्थान पर चल रही है। हालांकि इससे पहले हमने कभी नहीं देखा कि महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली सीएसके की टीम points table में इतने निचले स्थान पर चले। तो इसमें दोस्तों SureshRaina और हरभजन सिंह के टीम से बाहर होने के बाद सीएसके की टीम को काफी बड़े बड़े झटके लगते हुए दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि हम सभी मैचों में देख पा रहे हैं। हालांकि अगर ये दोनों खिलाड़ी चेन्नई की टीम में शामिल हो यकीनन पहले इसके स्थान पर बनी हुई होती। हालांकि दोस्तों अगर हम मैच के बारे में बात करें तो सनराइजर्स की टीम ने पहले टॉस जीतते हुए बल्लेबाजी करने का फैसला किया था, जहां पर निर्धारित बीस ओवर में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने पांच विकेट खोकर एक सौ चौसठ रन बनाए थे और एक सौ पैंसठ रनों का लक्ष्य चेन्नई की टीम को दिया था। हालांकि दोस्तों ये जो दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में स्कोर दिया गया था एक सौ पैंसठ का, वो इतना ज्यादा कुछ खास था नहीं। सीएसके जैसी खतरनाक टीम इस लक्ष्य को आसानी से हासिल कर सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं कर सकी सीएसके की टीम। हालांकि दोस्तों इस मैच के दौरान सीएसके के फील्डरों ने काफी गलतियां करी और बहुत बड़े बड़े कैच छोड़े, जैसे कि प्रियम गर्ग का कैच छूटा, अभिषेक शर्मा का कैच छूटा। अगर इन दोनों ही खिलाड़ियों के कैच ले लिए जाते तो शायद सनराइजर्स हैदराबाद की टीम इतना बड़े लक्ष्य बनाने में कामयाब नहीं हो पाती। तो वहीं चेन्नई की तरफ से इस मुकाबले में ravindra jadeja ने शानदार Dhoni ने सैंतालीस रनों की पारी खेली। तो दोस्तों पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन के दौरान महेंद्र सिंह धोनी कहते हैं कि मैं बहुत सारी गेंदों को अपने बल्ले के बीचों बीच हिट नहीं कर पा रहा था, या मैं कहूं कि मैं जोर से हिट करने की कोशिश तो कर रहा था, लेकिन मेरे में अब वो दम नहीं रहा। सीमा रेखाओं को देखते हुए यह मेरे लिए अवचेतन रूप से हो रहा था। आमतौर पर आप अगर आप बल्लेबाजी करने के लिए आते हो तो आप ज्यादा समय लेना चाहोगे, लेकिन शायद अब मेरे अंदर वो एनर्जी नहीं रही है जिसके चलते मैं बड़े बड़े हिट मार सकूं। तो वहीं उन्होंने आगे बात करते हुए बोला कि लंबे समय के बाद हमने लगातार तीन फील्डिंग पर काफी ज्यादा ध्यान देना होगा। जी हाँ दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी ने कहा कि हमारे पास दो अच्छे ओवर थे, लेकिन कुल मिलाकर हम डेथ ओवरों में थोड़ा बेहतर हो सकते थे। इस स्तर पर हमें एक रेखा खींचने और यह कहने की जरूरत है कि इन आसान से कैचों को छोड़ा नहीं जा सकता है। आपका सबसे अच्छा कैच होना बहुत ज्यादा जरूरी है। इस खेल में बहुत सारे सकारात्मक पक्ष हैं और हम बेहतर तरीके से वापसी करने की कोशिश करेंगे। हालांकि अभी हमें काफी लंबा गैप मिला था, उसमें हमने अपनी गलतियों को सुधारा भी है, लेकिन अब अगले मुकाबले में हम काफी अच्छे से वापसी करने की कोशिश करेंगे और अपने बल्लेबाजी, फील्डिंग और गेंदबाजी पर काफी ज्यादा जोर देंगे इस मैच के बाद। तो इसमें दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी ने यहाँ पर साफ सीधी बात ये बोली, अभी उनकी टीम थोड़ी कठिनाई से जरूर गुजर रही है, लेकिन अगले मैच में वो जरूर वापसी करने की कोशिश करेंगे। तो इसमें दोस्तों अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपका क्या कहना है महेंद्र सिंह धोनी के बारे में, और आप महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी को दस में से कितने अंक देना चाहोगे। आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट में जरूर बताना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं दूसरी बड़ी खबर के बारे में। जो दूसरी बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है, धोनी ने मैदान पर कदम रख बड़ा मुकाम, इस मामले में रैना को पछाड़ा। जी हाँ दोस्तों, आईपीएल 2020 का चौदहवां मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद के बीच में दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जा रहा है, जहां पर सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान डेविड वार्नर ने इस मुकाबले में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला लिया। तो वहीं इस मैच में धोनी ने हैदराबाद के खिलाफ मैदान पर आईपीएल में सबसे अधिक मुकाबले खेलने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। दरअसल सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ यह मुकाबला धोनी के करियर का एक सौ मुकाबला है, जहां पर आईपीएल में सबले खेलने वाले ms dhoni ने सुरेश रैना को आज पछाड़ दिया और सुरेश रैना ने अब तक आईपीएल में एक सौ तिरानवे मुकाबले खेले थे। के चलते अब सुरेश रैना दूसरे नंबर पर आ गए हैं और पहले पायदान पर महेंद्र सिंह धोनी का नाम आ गया है। तो इसमें दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी के इस रिकॉर्ड को कायम करने के बारे में आपकी क्या राय है, आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।